कष्टों में भी आप कैसे रहे प्रसन्न, साथ ही परिवार में कैसे आए खुशियां, हेल्थ, वेल्थ और प्रॉस्पेरिटी कैसे मिले एक साथ। लक्ष्मी को पाना तो सभी चाहते हैं, लेकिन लक्ष्मी प्राप्ति के कौन से ऐसे सरल उपाय जिनसे लक्ष्मी आप पर कृपा बरसाए, क्योंकि लक्ष्मी पाना आपका भाग्य नहीं अधिकार है। यह सब आप जानेंगे Gurudev Suresh Shrimali जी के सानिध्य में मुंबई की पावन धरा पर दीपावली के उपलक्ष्य में 7 अक्टूबर को आयोजित सिद्ध लक्ष्मी साधना शिविर में। इस सुनहरे अवसर का लाभ उठाने के लिए आप सभी सादर आमंत्रित हैं। रजिस्ट्रेशन के लिए संपर्क करें 0291-5190000, 98290 26625, 9324272446।
जन्म kundali vishleshan. कई बार माता-पिता अपने बच्चों की परवरिश करते वक्त ये भूल जाते हैं कि जितनी उसकी उम्र है उससे बड़ा बोझा उसके ऊपर डाल रहे हैं, क्या वो इसे सहन कर पाएगा या नहीं कर पाएगा। एक माता और पिता अपने बच्चे को हस्ट पुष्ट भी बनाना चाहते हैं, स्पोर्ट्समैन भी बनाना चाहते हैं, साथ में एजुकेशन में वो अव्वल आए, इसके लिए कई तरह के उन्होंने प्रेशर देने की कोशिश की, लेकिन प्यार भी बड़ा करते थे। और यही सोचकर कि हमारा बच्चा एटलीस्ट हमसे ज्यादा बेहतर जिंदगी जिए, आज इस प्रतिस्पर्धा कंपटीशन के जमाने में ये बच्चा कहीं स्टैंड कर जाए और समय रहते अगर उसे मैं परवरिश में कुछ अच्छी चीजें उसको सिखा दी तो जिंदगी भर उसे याद रहेगा। इसलिए सुबह 5 बजे उस बच्चे को उठाते, 5 से 6:15 बजे तक वो उस बच्चे के साथ माता पिता सिर्फ पिताजी साइकिलिंग करते थे। उसके बाद वो बच्चा आता, तैयार होता, स्कूल जाता, स्कूल से आने के बाद वो बच्चा ट्यूशन जाता, ट्यूशन से आने के बाद उस बच्चे का कुछ हद तक खेलने कूदने का काम और फिर उसकी पढ़ाई शुरू होती थी रात को 10:30 बजे तक। एक्सपेक्टेशन का एक पहाड़ उसके ऊपर रहता था, तो अंदर से उसको हल्की फुल्की टेंशन और कई बार ऐसा लगता था कि मैं अगर ये नहीं कर पाया तो मेरे माता पिता क्या सोचेंगे, ये एक टेंशन उसको चलती रहती थी। जब मैं छोटा था, अब मैं अपनी बात कर रहा हूं, तो मेरे पिताजी मुझे कहते थे कि 50 साल की उम्र में इंसान को अपने हेल्थ का चेकअप करवाना चाहिए, ब्लड प्रेशर, डायबिटीज, ये सब चीज होती है। जब मैं थोड़ा बड़ा हुआ तब लोगों ने यह कहा कि 40 साल की उम्र के आसपास इंसान को अपने हेल्थ का चेकअप कराना चाहिए। आज की तारीख में अगर आप देखें तो 20 साल 25 साल के बच्चों को हार्ट अटैक हो रहा है, डायबिटीज की बीमारी भी शुरू हो गई, वो इतने स्ट्रेस में रहता है कि ब्लड प्रेशर हाई रहता है। ये बच्चा जिसकी मैं बात कर रहा हूं इतने प्रेशर में रहता था कि जो कि आज की तारीख में 17 साल और 1 महीने का है, 10 मार्च 2017 को प्लेग्राउंड में खेलते खेलते शायद प्रेशर रहा होगा, वो गिर जाता है और उसके हार्ट में हार्ट अटैक उसका हो जाता है।
एंजियोग्राफी, एंजियोप्लास्टिक दोनों ही हो जाते हैं और पिताजी माताजी सदमे में हैं, बच्चा रिकवर कर रहा है और टीचर ने और बाकी और लोगों ने कहा कि इस बच्चे को मानसिक तनाव बहुत रहता है, इसके अभी से ही ब्लड प्रेशर हाई रहता है। माता पिता बड़े दुखी हैं और इस उम्मीद और विश्वास के साथ हमसे संपर्क किया है कि अब जैसा आप कहेंगे हमारा बच्चा वैसा ही चलेगा, क्योंकि हमारा इकलौता बच्चा है, हमने दूसरे बच्चे की इसलिए प्लानिंग नहीं की कि कहीं ऐसा ना हो कि दो बच्चों के फेर में हम दोनों को पूरा प्यार पूरा वक्त नहीं दे पाए। हमारा इकलौता बच्चा है, बस वो किसी तरीके से अच्छी जिंदगी जिए, इसी आस के साथ मैं इस उम्मीद और विश्वास पर खरा उतरने के लिए आइए इसकी जन्म कुंडली का विश्लेषण करते हैं और जानते हैं कि क्या इस बच्चे का Graho Ka khel. इस वक्त टेलीविजन की स्क्रीन पर जो ये जन्म कुंडली आपको दिखाई दे रही है, मकर लगन की कुंडली है और लग्न में ही केतु विराजमान है। लग्नेश शनि है जो कि आयु के कारक ग्रह भी, यानी अगर किसी इंसान की आयु देखनी हो कि वो बुजुर्ग रहेगा या जवानी में चला जाएगा या फिर उसकी मध्यम आयु है, लघु आयु है, वृहद आयु, ये कैसे देखेंगे? उसका निराकरण किया जाता है शनि के द्वारा। शनि इनकी कुंडली में पंचम स्थान में विराजमान है, बृहस्पति के साथ आशीर्वाद प्राप्त कर रहे हैं, बहुत सुंदर राजयोग। गुरु और बृहस्पति, गुरु और शनि का साथ में विराजमान होना अपने आप में एक बहुत शुभ माना जाता है। वहीं इनका जन्म नक्षत्र स्वाति है जो कि राहु का नक्षत्र है और राहु खुद शनि का ही शैडो प्लेनेट है। फिफ्थ हाउस जो कि शिक्षा का होता है, उसके लॉर्ड बनते हैं शनि, माफ करेगा जहां शनि विराजमान है, फिफ्थ लॉर्ड व टेंथ लॉर्ड, टेंथ यानी जहां पर सात नंबर लिखे हुए जहां शुक्र है, ये फिफ्थ लॉर्ड और टेंथ लॉर्ड शुक्र दोनों ही सेवंथ हाउस में, देखिए शुक्र और राहु विराजमान है। शिक्षा और कर्म के लॉर्ड शुक्र बनते हैं जो राहु के साथ विराजमान है, और सेवंथ लॉर्ड चंद्रमा, सेवंथ हाउस जहां पर शुक्र विराजमान है, जहां चार नंबर लिखे हैं, इसके लॉर्ड चंद्रमा टेंथ हाउस में। तो ये शुक्र और चंद्रमा का परिवर्तन राजयोग बना, यानी इंटेलिजेंट है, सोलह कलाएं हैं चंद्रमा में, इस बच्चे के अंदर भी कला है, लेकिन आप दो घोड़ों पर सवारी नहीं करा सकते। अगर उस बच्चे को नींद ही बराबर नहीं आएगी, आप रात को दस बजे तक पढ़ाते हैं, सुबह पांच बजे आप उठाते हैं, आप पढ़ाई में भी भेजना चाहते हैं, आप स्पोर्ट्स में भी अव्वल बनाना चाहते हैं, तो ये सब चीजें एक साथ इस बच्चे के ऊपर प्रेशर डालती है। कई लोग इस प्रेशर को हैंडल कर लेते हैं, कई लोग नहीं कर पाते, और मैं कहूं तो ज्यादातर लोग इस प्रेशर को हैंडल नहीं कर पाते हैं। ये तो अच्छा हुआ आपका बच्चा डिप्रेशन में नहीं आया। यहां चंद्रमा केमद्रुम दोष बना रहे, जो सबसे बड़ा इस कुंडली का वीक पॉइंट है। देखिए जहां सात नंबर लिखे हुए हैं वो चंद्रमा है मन और मस्तिष्क के लॉर्ड, इसके साथ कोई नहीं, आगे कोई नहीं और पीछे कोई नहीं, पर उसमें कोई नहीं है। इस कारण ऐसे लोग जिंदगी में बहुत जल्दी हार्ट, ब्लड प्रेशर, डायबिटीज के मरीज बन जाते हैं, क्योंकि स्ट्रेस ज्यादा लेते हैं।
स्ट्रेस ज्यादा लिया है, उसको कंट्रोल करने का हमारे पास कोई तरीका नहीं। माँ बाप ने उसको भाग दौड़ के लिए तैयार किया, उनकी अपनी इच्छा है, उनकी अपनी, अपनी अपेक्षाएं हैं। वो चाहते हैं कि बच्चा बड़ा होकर ये कहे कि मेरे माता पिता ने मुझे संघर्ष करना सिखाया था, अच्छी चीज है, लेकिन प्रेशर हैंडल नहीं कर पाया। साढ़े शनि की साढ़े साती का दौर 26 जनवरी तक चल रहा था। इधर यहां पर मार्च में इनको 10 मार्च में ये घटना घटी है। शनि की तीसरी दृष्टि सेवंथ हाउस पर देखिए, सेवंथ हाउस पर देखिए, शनि का शुक्र पर दृष्टि डालना ये एक शुभ संकेत है। वहीं केतु की पांचवी दृष्टि फिफ्थ हाउस पर, लग्न में केतु विराजमान है, 10 से 2 की तरफ एक एरो जा रहा है, शनि पर है, जो कि बड़ी घात देते हैं। जब भी केतु शनि को देखेंगे, एक्सीडेंट, चोट, दुर्घटना, जल हानि, कई प्रकार की ऐसी हानि होती है। हम कई बार देखते हैं कि बच्चे दोस्तों के साथ कहीं खेलने जाते हैं, स्विमिंग पूल में किसी की डेथ हो जाती है, वन्य जीव से कोई तकलीफ आ जाती है, तो इस प्रकार का योग होता है, तब आकस्मिक दुर्घटना होती है। ये तो आपका बच्चा खेल रहा था और वहां गिरने से उसका हार्ट अटैक हुआ, हो सकता है उसके सर पर बॉल लग जाती, फिर क्या कर लेते आप। ये सारे योग है, इसलिए सुरक्षा का ध्यान रखना जरूरी है। बच्चों की कुंडलियां, janampatri का विश्लेषण अगर बचपन में हो जाए तो कई प्रकार के सुरक्षा कवच बनवाए जा सकते हैं। वहीं सातवीं दृष्टि सेवंथ हाउस पर है केतु की, शुक्र को भी देख रहे हैं, राहु को देख रहे हैं, जिस वजह से श्रापित दोष बना। आगे बढ़ते हैं, सिक्स हाउस जो कि रोग का होता है, उसके लॉर्ड बनते हैं बुध, जहां 3 नंबर लिखे हुए सूर्य, बुध और मंगल विराजमान है। ये बुध सिक्स हाउस में षष्ठात षष्ठ, यानी छठे घर का अगर आपको हेल्थ का रिजल्ट लेना है तो हेल्थ से सिक्स हाउस में पहुंचना पड़ेगा, जो कि कुंडली का इलेवंथ हाउस होता है, जहां पर मंगल 8 नंबर लिखे हुए, उसके लॉर्ड साथ में विराजमान है। इससे बड़ा वीक पॉइंट हेल्थ के लिए नहीं हो सकता, यह आगे भी हेल्थ को और चोट को लेकर परेशान करेगा। सिक्स हाउस में विराजमान, वहीं एट्थ हाउस के लॉर्ड सूर्य भी साथ में विराजमान है, यानी आयु के स्थान के लॉर्ड भी वहां पर विराजमान है, जिससे आपका स्वास्थ्य आगे भी कमजोर रहेगा। स्वास्थ्य के प्रति लापरवाही जिंदगी भर के लिए आपके लिए भारी पड़ सकती है। वर्तमान में चल रही शनि में शनि की दशा, जो कि 27 नवंबर 2019 तक है, बहुत बड़ा वीक पॉइंट है। आप अपने बच्चे को पढ़ाई के लिए तो पहले साइड थोड़ा सा शांत रखिए, स्पोर्ट्स में जब उसकी रुचि होती तब करिए। ऐसा ही आपको शौक है तो वीकेंड के अंदर आप प्रयास करिए, सैटरडे संडे को खूब साइकिल चलाइए, कौन मना करता है। पूरा वक्त अपने बच्चे को दीजिए, अच्छी नींद लेने दीजिए, वरना आप जिंदगी भर पछताएंगे। आगे बढ़ते हैं, फोर्थ हाउस जो कि हार्ट अटैक का होता है, हार्ट का होता है, इसके लॉर्ड मंगल बनते हैं, जो कि रोग भाव में विराजमान है। साथ में मंगल बुध की युति खराब मानी जाती है। और वहीं छठा घर जो कि हेल्थ का होता है वो पाप कर्तरी दोष में है, जहां 3 नंबर लिखे उसके पीछे शनि और आगे राहु। अब नवमांश कुंडली पर बात करते हैं और देखते हैं कि उसमें क्या स्पेशल पॉइंट है। इस वक्त आप टेलीविजन की स्क्रीन पर जो ये 6 नंबर की कुंडली देख रहे हैं, ये नवमांश कुंडली है। फिफ्थ हाउस जो कि एजुकेशन का है, सिक्स हाउस जो कि रोग का है, इन दोनों के लॉर्ड शनि बनते हैं और शनि हेल्थ हाउस में स्वग्रही विराजमान है, यानी आने वाले टाइम में इसको अकाल मृत्यु का कोई भय नहीं रहेगा। वही राहु की सातवीं दृष्टि फिफ्थ हाउस पर है, जिस कारण से पढ़ाई में विघ्न आना तय है। वहीं इलेवंथ हाउस से फिफ्थ हाउस तक सारे ग्रह काल सर्प योग के मध्य आ गए हैं, यानी कि राहु से केतु के मध्य आ जाने से एक प्रकार का काल सर्प योग यहां पर बन गया है।
अब ये तो हुई ये बात। अब मैं वो कुंडली आपको दिखाने जा रहा हूं जिस वक्त इस बच्चे का एक्सीडेंट हुआ था उस वक्त इसके ग्रह नक्षत्र क्या थे। आइए एक नजर उस कुंडली पर देखते हैं। इस वक्त आप टेलीविजन की स्क्रीन पर जो ये जन्म कुंडली, ये कुंडली देख रहे हैं, ये कुंडली उस वक्त की है जब इस बच्चे का एक्सीडेंट हुआ था। यहां एक नंबर मेष लगन की कुंडली और सिक्स हाउस जो कि रोग का होता है वहां पर गुरु विराजमान है जो कि वीक पॉइंट है। अब सबसे बड़ा वीक पॉइंट क्या बना उस दिन कि सिक्स हाउस के लॉर्ड बनते हैं बुध, वो इलेवंथ हाउस में विराजमान है। छठे घर के लॉर्ड अपने से छठे घर में चले जाए, वो सबसे बड़ा वीक पॉइंट। और सूर्य केतु का ग्रहण दोष भी उस दिन था। ये तो आपकी किस्मत या माता पिता के कुछ दान पुण्य या आपके ग्रैंड parents के कुछ दान पुण्य का असर है कि आपकी तकलीफ नहीं हो। और वहीं शनि की दसवीं दृष्टि सिक्स हाउस पर है। देखिए, बच्चों पर प्रेशर एक ऐसा शब्द है जिसका प्रयोग ना तो हमें करना चाहिए, रिलैक्स रहना चाहिए। अपनी जिंदगी में भगवान ने हमें जिंदगी जीने के लिए भेजा है। मैंने बहुत बड़े बड़े तीस बार खां देख लिए जिन्होंने हार्वर्ड और प्रिंसटन यूनिवर्सिटी में पढ़ाई की है, लंदन स्कूल ऑफ इकोनॉमिक्स में पढ़ाई की है, बहुत पढ़े लिखे हैं, लेकिन आज गुमनामी के अंधेरे में कहीं खो गए हैं। और ऐसे भी लोग हैं जो सरकारी स्कूल में उन्होंने पढ़ाई लिखाई की है और आज देश चला रहे हैं। कोई ज़रूरी नहीं है कि बस स्पोर्ट्स इतना यूज करना चाहिए जिससे फिटनेस बनी रहे। स्पोर्ट्स से ही करियर बनाना है, वो आपने एक्सपेक्टेशन पाली और नहीं बना तो डिप्रेशन आ जाएगा। शिक्षा पर ध्यान दीजिए, लेकिन ऐसा नहीं सोचना मुझे फर्स्ट ही आना है और नहीं आए तो डिप्रेशन आ जाएगा। एक खिलाड़ी ये सोचकर अगर मैदान में उतरेगा आज मुझे सेंचुरी मारनी है तो हो सकता है वो पहली बॉल पर आउट हो जाए, लेकिन अगर वो ये सोचे कि मुझे हर बॉल को सही ढंग से खेलना है, सेंचुरी छोड़िए वर्ल्ड रिकॉर्ड बन सकता है। इसलिए जिंदगी को हर पल हर समय एंजॉय करिए। कुछ उपाय बताने जा रहा हूं जिसका अनुसरण तत्काल करिए। सबसे पहले शुक्र यंत्र में पन्ना और जरकॉन जड़ित पेंडल सवा सात रत्ती का गले में धारण कराइए। नित्य प्रातःकाल ओम नमः शिवाय मंत्र का जाप करें और कम से कम एक सौ आठ बारह, एक सौ आठ बार करिए और रुद्राक्षी माला हमेशा के लिए बच्चे के गले में धारण कराइए। और पारस शिवलिंग पर नित्य गंगा जल अथवा कच्चे दूध से अभिषेक करिए और महामृत्युंजय मंत्र का जाप करिए। तो ये था इस बच्चे की जन्म कुंडली का विश्लेषण।
पितरों के ऋण से मुक्त होना असंभव है, क्योंकि उनका स्नेह, समर्पण और वात्सल्य अतुलनीय है और श्राद्ध पक्ष पितरों के प्रति सच्ची श्रद्धा व समर्पण प्रकट करने का उचित अवसर होता है। यदि आपके परिवार में कलेश के साथ-साथ दाम्पत्य जीवन में अशांति, अकाल मृत्यु, संतान प्राप्ति में बाधा, असाध्य बीमारी के साथ-साथ निरंतर कर्ज जैसी स्थिति बनी रहती है, तो आगामी श्राद्ध पक्ष यानी कि 6 सितंबर से 19 सितंबर तक संपन्न करें पितृ दोष निवारक साधना और प्राप्त करें अपने पूर्वजों का आशीर्वाद। इस साधना सामग्री में आप पाएंगे मंत्र सिद्ध पितृ दोष निवारक यंत्र, चांदी निर्मित सर्प सर्पनी, हकीक पत्थर।